सबसी की खेती के कुछ तरीके बोधी, बोड़ा एवं सेम बोधी, बोड़ा एवं सेम है तु उप्युक्त भूमी उपजाओ बलूई, दोमट से मटियार, दोमट इनके फसलों के लिए सबसे ज्यादा उप्युक्त होती है बीच की उन्नत किसमे बोधी, पूसा बरसाती, याड लांग, काशी श्यामल, बिर्षा श्वेता आदी ये ज्जाडिदार किसमे है स्वर्ण हरिता, स्वर्ण श्वेता, स्वर्ण सुफला, आदी ये लतिदार किसमे है सेम, स्वर्ण उतकृष्ट, पूसा, अगेती तैयार खेतों में थालों के प्रति थाल दो से तीन बीच बोएं बीच बोने का समय बरसाती फसल जून जुलाई गर्मा फसल जन्वरी फर्वरी बीच बोने की धूरी कतार से कतार दो मीटर याने की छे से साथ फिट पौधा से पौधा देड मीटर दो से तीन फिट खाद एवं उर्वरक की मात्रा प्रति एकर्ड प्रति डिसमेल गोबर की सडी खाद असी से सो क्विंटल साट से असी किलो यूरिया चालिस से साथ किलो चार सो से छे सो ग्रैम सिंगल सूपर फोस्पेट एक सो चालिस एक सो साथ किलो चोदा सो ग्रैम से सोला सो ग्रैम मूरियेट अफ पोटाश पोटाश चालिस किलो चार सो ग्रैम गोबर खाद सिंगल सूपर फोस्पेट क्यूरियेट अफ पोटाश की पूरी मात्रा खेट तयार करते समय ही दे दे परद्धू यूरिया की आधी मात्रा ही खेट की तयारी के समय दे शेश आधी मात्रा निकाई गुहाई करते समय दे तथा पौधों की कतार में मिट्टी चड़ा दे सिचाई बलसाद के मौसम में आवशक तानुसार तथा गर्मी के मौसम में सप्ता में सिचाई करे पौधा का बचाओ रोग रोगथाम लाही तथा फल छेदक कीड़ा बोधी तथा सेम में लाही लगने एवं फल छेदक कीड़ा के प्रकोप से फसल को काफी हानी पहुँचती है इससे पौधे सूकने लगते है लाही तथा फल छीदक कीडों से फसल को बचाने के लिए इंडो सलफास एक से देड़ मिली लीटर एक लीटर पानी से घोल कर छिड़काव करे